नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम है मधु चावला। एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो ज़रूर करें। देखिए, आप लोगों के लिए ही वीडियो बनाते हैं और बहुत मेहनत से बनाते हैं, राइट? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लास्ट वीडियो में हमने जाना था नंबर वन के बारे में। जिन किसी का भी बर्थ मूलांक नंबर एक है वो वीडियो उनके लिए था, और आज का जो वीडियो है वो है नंबर दो के बारे में। जिस किसी का भी मूलांक नंबर दो है, आप लोगों ने अगर अपना मूलांक निकालना नहीं सीखा है तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने मूलांक और भाग्यांक बताया है, ठीक है। तो जिस किसी का भी बर्थ दो तारीख या फिर ग्यारह तारीख या फिर ट्वेंटिएथ को या फिर ट्वेंटी नाइन्थ को हुआ है, उन लोगों का जो मूलांक है वो है नंबर टू। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नंबर टू रिप्रेजेंट करता है मून को, चंद्रमा को, ठीक है। एंड Numerology में हम इसको क्वीन भी कहते हैं। क्वीन इसलिए क्योंकि नंबर दो वाले जो लोग होते हैं उनका जो नेचर होता है वो बहुत ही मदरली नेचर होता है, ठीक है। जैसे एक नंबर वाले लोगों का जो नेचर होता है वो एक फादर की तरह होता है, एकदम स्ट्रॉन्ग, ठीक है, स्ट्रेट फॉरवर्ड। बट जो नंबर दो वाले लोग होते हैं वो मदरली नेचर होता है, इमोशनल होते हैं, ठीक है। एंड uh, इसको हम मून से रिप्रेजेंट करते हैं नंबर टू को, टू को, राइट। देखिए, मून इसलिए क्योंकि नंबर दो वाले लोगों का जो माइंड होता है वो बहुत फ्लक्चुएटिंग होता है, वैसिलेटिंग माइंड, राइट। कभी भी इनका जो मूड होता है, माइंड होता है, वो हमेशा डामाडोल होता रहता है, स्थिर नहीं रहता। इसलिए इसको चंद्रमा के साथ में हम लोगों ने रिजेंबल किया है, because चंद्रमा भी पंद्रह दिन घटता है बढ़ता है, ठीक है। पंद्रह दिन बढ़ जाएगा और फिर पंद्रह दिन कम हो जाएगा, पूर्णिमा और अमावस्या की तरह। तो दो नंबर वाले लोग भी ठीक चंद्रमा की तरह ही होती है, ठीक है। कभी इनका मूड कैसा है तो कभी इनका मूड कैसा है। इनका हमेशा जो मन है वो डामाडोल रहता है, स्थिर नहीं रहता है। और देखो, चंद्रमा की तरह होने के कारण ऐसे लोग बहुत सुंदर भी होते हैं, अट्रैक्टिव भी होते हैं और चार्मिंग भी होते हैं। आप कभी भी दो नंबर वाले लोगों को देखेंगे तो ऐसे लोगों को लोग बहुत लाइक करते हैं क्योंकि इनमें बहुत अट्रैक्टिवनेस होती है, बहुत अट्रैक्टिव होते हैं ऐसे लोग, राइट। तो दो नंबर वाले लोग, इन लोगों को डिसीज़न लेने में भी बहुत डिफ़िकल्टीज होती है because ऐसे लोग इंट्रोवर्ट होते हैं, भीड़ का हिस्सा नहीं बनना पसंद करते। ऐसे लोग दुनिया से ज़्यादा मिक्सअप नहीं होते, बाहर वाले लोगों से ज़्यादा मिक्सअप नहीं होते, ठीक है। तो ऐसे लोगों को डिसीजंस लेने में भी बहुत प्रॉब्लम होती है, ठीक है, क्योंकि इनका जो माइंड है वो बहुत फ्लक्चुएटिंग रहता है, स्थिर नहीं रहता, डामाडोल मन।
अगर ये लोग घर से किसी काम के लिए निकले हैं तो वो काम तो बिल्कुल नहीं करके आएंगे, उसकी जगह कुछ और ही करके आएंगे। अगर ऐसे लोग फैमिली के साथ डिनर के लिए भी गए हैं या फिर शॉपिंग के लिए भी गए हैं, ठीक है, तो बिना शॉपिंग के घर आ जाएंगे, या फिर बहुत बार ऐसा होता है बिना खाना खाए भी घर आ जाते हैं। ऐसे लोगों की जो वाइफ होती हैं, ऐसे मेल की, वो बहुत परेशान होती है इनसे, ठीक है। तो ऑल दो ऐसे लोग बहुत फैमिली पीपल होते हैं, अपनी फैमिली का बहुत केयर हो केयर करते हैं, सबकी हेल्प करना भी पसंद करते हैं, ठीक है, बट इनका जो माइंड होता है बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएटिंग होता है। वो कहते हैं ना, गंगा गए तो गंगा राम, जमुना गए तो जमुना दास, ठीक वैसे ही जहाँ जाते हैं बस वैसे ही हो जाते हैं, ठीक है, भूल जाते हैं कि घर से ये किस काम के लिए निकले थे। तो ऐसे लोगों का जो माइंड होता है बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग स्टेट में होता है, ठीक है। उस वजह से ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा डिप्रेशन भी होता है, एंग्जाइटी भी होती है, क्योंकि ऐसे लोग एक्सप्रेसिव कम होते हैं, इंट्रोवर्ट होते हैं, ठीक है। और ऐसे लोग नो डाउट बहुत लवेबल होते हैं, ठीक है। ऐसे लोग दूसरों से बहुत जल्दी अटैच भी हो जाते हैं, ठीक है। इन लोगों को बहुत सारा प्यार चाहिए होता है दूसरों से, ठीक है। ये इनकी सबसे अच्छी क्वालिटी भी कही जा सकती है। और और दूसरी अगर मैं क्वालिटी की बात करूं तो दो नंबर वाले लोग बहुत स्किलफुल होते हैं, ठीक है। दो नंबर वैसे स्किल का ही नंबर है, कोई ना कोई इनमें बहुत अच्छी क्वालिटी ज़रूर होती है। या तो ये बहुत अच्छी कुकिंग जानते हैं या फिर ये आर्टिस्ट होते हैं, क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा होती है दो नंबर वाले लोगों में, ठीक है। और इनका जो पर्सनालिटी है वो तो नो डाउट अट्रैक्टिव होता ही है। तो अपनी स्किल की वजह से ऐसे लोग बहुत महारत भी हासिल कर लेते हैं, ठीक है। तो दो नंबर वाले लोगों में इंट्यूशन पावर बहुत अच्छी होती है। ऐसे लोग ऑकल्ट साइंस में भी बहुत अच्छा काम करते हैं, ठीक है, चाहे वो numerology हो या फिर astrology, tarot, vastu, कुछ भी। ऐसे लोगों के इंट्यूशन पावर अच्छी होने की वजह से ऐसे लोग काफ़ी स्पिरिचुअल होते हैं और अगर ये स्पिरिचुअलिटी के साथ जुड़ते हैं तो ये इनके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि इनको जो कन्फ्यूज़न रहता है, इनको डिसीज़न लेने में जो प्रॉब्लम्स रहती हैं, उसका सॉल्यूशन इनको ऑकल्ट साइंस से, मेडिटेशन से, स्पिरिचुअलिटी से जुड़ने के बाद में मिलता है, ठीक है। ऐसे लोगों का जो नेचर होता है वो सेवन नंबर के साथ भी रिजेंबल करता है, क्योंकि सात नंबर की भी इंट्यूशन पावर काफ़ी अच्छी होती है, जो मैं आने वाले वीडियोस में आपके साथ में डिस्कस करने वाली हूँ, राइट। तो दो नंबर वाले लोगों को अपने जो मूड है उसका बहुत ध्यान रखना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इनके मूड स्विंग्स की वजह से बहुत बार इनको रिलेशनशिप में भी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, ठीक है। ऑल्दो ऐसे लोग बहुत रिलेशनशिप, अच्छे रिलेशनशिप बना लेते हैं क्योंकि इनका जो नेचर होता है वो बहुत इमोशनल होता है, दूसरों से बहुत जल्दी अटैच भी हो जाते हैं, हर किसी से अटैच नहीं होते, बट अगर किसी के साथ एक बार अटैच हो गए तो फिर उसके लिए जान भी दे देते हैं। तो ऐसे लोग दूसरों से एक अच्छे रिलेशनशिप मेंटेन करके चलते हैं, ठीक है। और इनकी जो स्किल्स हैं उसकी वजह से भी इनको काफ़ी अप्रिसिएशन मिलता है। तो दो नंबर वाले लोगों को पानी का इंटेक जो है वो ज़्यादा करना चाहिए। अगर कोई दो नंबर वाला बच्चा है तो उनका चाइल्डहुड में बहुत चिड़चिड़ापन और मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा रहते हैं, तो ऐसे बच्चों को सिंस चाइल्डहुड मेडिटेशन में हम डाल सकते हैं, जिससे उनका जो मूड स्विंग का प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाता है, राइट। तो दो नंबर वाले लोगों का अब कई बार ऐसा देखा जाता है कि अगर दो नंबर ओवर एक्टिव है, ज़्यादा एक्टिव है, तो ऐसे लोग सुसाइड तक कर लेते हैं, या फिर ऐसे लोगों का जब जब पर्सनल ईयर टू आएगा तब तब इनके जो माइंड है वो बहुत ज़्यादा हम कह सकते हैं कि डिप्रेशन में चला जाता है। ऐसे लोग बहुत इंट्रोवर्ट होने की वजह से बहुत बार एक्सप्रेसिव नहीं होते। तो जब जब इनका पर्सनल ईयर टू आता है या फिर दो नंबर ओवर एक्टिव होता है तब तब इन लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं अपने डिसीज़न लेने में, चीज़ों को समझने में। तो दो नंबर वाले जो बच्चे हैं या फिर जिनके भी लोशो ग्रिड में अगर टू टाइम टू आ रहा है या फिर थ्री टाइम टू आ रहा है, तब तब ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा मूड स्विंग्स होने की वजह से या फिर पर्सनल ईयर टू आने की वजह से इनको इस तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। और बहुत सारे मैंने दो नंबर वाले ऐसे लोग देखे हैं जिनको माइंड से रिलेटेड डिजीज़ भी होती हैं, डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, सुसाइड भी कर लेते हैं, और भी बहुत सारे ब्रेन से रिलेटेड इश्यूज़, एंग्जाइटी, उस वजह से इनको हाई बीपी का प्रॉब्लम, हार्ट डिजीज़, ये सब चीज़ें दो नंबर वाले लोगों में देखी गई हैं लेट एज में। और दो नंबर वाले लोगों में देखा जाता है कि ऐसे लोग थोड़ा रोतड़ू टाइप के होते हैं। ऐसे लोग अकेले में रोना पसंद करते हैं क्योंकि इनके मूड स्विंग्स इतने ज़्यादा होते हैं कि शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष, इन दोनों के जो मूड्स होते हैं इनके बहुत डिफरेंट होते हैं। तो ऐसे लोग कई बार बिना बात के ही रोने भी लग जाते हैं, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। ऐसे लोगों को हम कह सकते हैं कि हैंडल विद केयर, इनको बहुत सेंसिटिव तरीके से हैंडल करना पड़ता है। जिसके साथ अटैच हो जाते हैं तो बहुत अच्छा रिलेशनशिप रखते हैं, ठीक है, छोटी-छोटी बातों को दिल पे लगा लेते हैं। दो नंबर वाले लोगों को हमेशा ब्लैक कलर और ब्लू कलर अवॉइड करना चाहिए। ऐसे लोगों का जो कलर होता है वो होता है वाइट, ठीक है। दो कलर वाइट कलर को भी रिप्रेजेंट करता है जो मैंने वियर कर रखा है। तो ऐसे लोगों को हमेशा डार्क कलर से बचना चाहिए, वो इनके मूड पे और ज़्यादा इम्पैक्ट डालता है और ज़्यादा नेगेटिविटी क्रिएट करता है। तो कलर चूज़ करना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। Numerology का एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है कलर्स, लकी कलर्स। तो आप अपने लकी कलर्स के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं अपने क्लॉथ्स, राइट। तो दो नंबर वाले लोगों को हमेशा ब्लैक और ब्लू कलर अवॉइड करना चाहिए। तो दो नंबर के लिए इतना ही। आशा करती हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। एंड uh, आप बने रहिए मेरे साथ आने वाले वीडियोस में, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। And thank you so much.